बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर के भले ही कोई आधिकारिक जानकारी सामने न हो, लेकिन तैयारी पूरी तरह से हो चुकी है। आज बड़ी खबर Poll Talk पर आपको ये बता रहा हूं कि राघोपुर जो विधानसभा सीट है TEJASWI Yadav की, और महुआ जहां से Tej Pratap Yadav ने चुनाव जीता था, उन दोनों सीटों पर इस बार अगर Tej Pratap Yadav और TEJASWI Yadav लड़ते हैं तो उनको हराने की पूरी तैयारी है। जरा समझिए कि यह मामला आसान क्यों दिख रहा है, क्योंकि इस बार न तो लालू प्रसाद यादव चुनाव मैदान में साथ होंगे और न ही Nitish Kumar, तो मुश्किल बड़ी होगी। क्योंकि पिछले चुनावों को अगर देखा जाए, बिहार में जितने भी चुनाव हुए हैं उसमें RJD को बड़ा नुकसान हुआ है। राघोपुर जहां से TEJASWI Yadav विधायक हैं, वो वैशाली जिले की एक विधानसभा सीट है। यहां से वर्ष 2000 में लालू प्रसाद यादव ने चुनाव जीता था। 2005 में राबड़ी देवी को यहां से जीत मिलती है, लेकिन 2010 में सतीश कुमार ने राबड़ी देवी को 13,000 वोटों से हरा दिया था। जो सीट लालू प्रसाद यादव ने जीत चुकी हो और उसी सीट पर राबड़ी को भी जीत मिली, लेकिन 13,000 वोटों से राबड़ी देवी को जो हार मिली 2010 में, यह काफी बड़े संकेत खड़े कर रही है। इसी कड़ी में जब बात करते हैं TEJASWI Yadav को जीतने की, TEJASWI Yadav ने जब 2015 में यहां पर चुनाव जीता था तो उसकी कहानी पूरी अलग थी। TEJASWI Yadav के इक्यानवे हजार दो सौ छत्तीस वोट मिले थे, लेकिन रोचक बात यह थी कि जिस सतीश कुमार ने इनकी माताजी को चुनाव में हराया था, उन्हें भी कम वोट नहीं मिले थे, उन्हें भी अड़सठ हजार वोट मिले थे। जबकि सतीश कुमार जब चुनाव जीते थे तो उनको उस समय चौंसठ हजार वोट मिले थे। मतलब इनके वोट का परसेंटेज बढ़ा था, भले ही इन्हें चुनाव में हार मिली। इस बार इस सीट पर जदयू का कोई प्रत्याशी होगा। भाजपा और जदयू के गठबंधन में जो नुकसान होगा वो होगा RJD को, क्योंकि इस सीट पर इस बार यहां पर जदयू लड़ेगी और जदयू को यहां पर कई बार जीत मिल चुकी है। ये कहानी है राघोपुर विधानसभा सीट की, जहां से TEJASWI Yadav चुनाव जीत चुके हैं। इस बार उन्हें हराने की पूरी तैयारी है। यह कई सारे गणितों को देख करके बताया जा सकता है कि TEJASWI Yadav को इस बार राघोपुर से चुनाव जीतना मुश्किल होगा। अब जरा दूसरे सीट पर चलते हैं जहां से Tej Pratap Yadav विधायक हैं। Tej Pratap Yadav भी वैशाली जिले की महुआ विधानसभा सीट से विधायक हैं। यह भी वैशाली जिले में ही सीट आती है। यहां भी मुश्किल है क्योंकि RJD यहां पर कभी भी अच्छा नहीं कर पाती रही। RJD का दौर तब यहां बेहतर रहा जब यहां की लोकसभा सीट पर बाबू रघुवंश प्रसाद सिंह का जलवा रहता था। पांच बार रघुवंश प्रसाद सिंह यहां से सांसद रहे, लेकिन 2015 में Tej Pratap Yadav ने यहां से चुनाव जीत लिया था। Tej Pratap Yadav को छाछठ हजार नौ सौ।
वोट मिले थे और जो मांझी की पार्टी के प्रत्याशी थे रविंद्र राय, उनको मात्र मिला था अड़तीस हजार सात सौ बहत्तर वोट और यही उनके हार का कारण था। अब आप समझ सकते हैं कि तेज प्रताप यादव को मात्र छाछठ हजार वोट मिले थे और रविंद्र प्रसाद राय को मात्र अड़तीस हजार। यह कोई बहुत बड़ी जीत और हार नहीं थी। यह कहानी इस बार उलटने को तैयार हो रही है। दरअसल वैशाली लोकसभा सीट पर जब जलवा रहा करता था RJD के प्रत्याशी रघुवंश प्रसाद सिंह का, तब ये चीजें सामान्य हुआ करती थी, लेकिन अब यहाँ पर एलजेपी का कब्जा हो गया है। पाँच लाख अड़सठ हजार दो सौ पंद्रह वोट इस बार के लोकसभा चुनाव में एलजेपी को मिला है। रघुवंश प्रसाद को तीन लाख तैंतीस हजार छह सौ इकतीस वोट। दो लाख वोटों का जो अंतर है वो विधानसभा चुनाव में देखने को मिलेगा। कहानी यही लिखी जा रही है, जो पटकथा तैयार हो रही है वो ये, इस बार RJD के दोनों हीरो जो नेता बने हैं, नेता हैं वहां पर, नेता प्रतिपक्ष हैं, उन दोनों को हराने की पूरी तैयारी, पूरी रणनीति बनाई जा रही है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिए। लगातार हम आपको बिहार चुनाव की कुछ ऐसी खबरें दिखाते रहेंगे जो आपको जानने और समझने में काफ़ी आसानी प्रदान करेगा। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।